जहां दूसरों स्वागत आपका इस विजी चैनल में तो दोस्तों आज किसे बिलियों बात करेंगे BAP.com, BAC, BLB की चॉइस्पिलिंग कैसे करना है CLC फर्स्ट राउंड हैं पर स्टार्ट कर दिया गया है CLC फर्स्ट राउंड भी कह सकते हैं दोनों का नाम एक ही है तो हैं पर हमें इसका चॉइस स्वी बिरिंग कैसे करना है मैं आपको बताओंगा वीडियो के मातepend से इसका रजिस्टेशन कैसे करना है इसका वीडियो तो मैंने अपड्लोट कर दिया लेकिन आज के इस वीडियो हम चॉइस्पिलिंग के बारे में जानेंगे, चले स्टार्ट करते हैं वीडियो को, अब दोस्तों चॉइस्पिलिंग करने के लिए आपको सबसे पहले गूगल पर आना है, ये पर भी सर्च करना है, आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ इसके बाद हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, अब दोस्तों यहाँ पर एक चॉइस्पिलिंग का लिंक हमें दिखाई देखा, जिसा कि देख पा रहे हैं आपर चॉइस्पिलिंग ओनली रजिस्टर्ट केंडिडिडेट, जो कि 19 जून को ही लिंक एक्टिब और दोस्तों चॉइस्पिलिंग उन स्टूडेंट को भी करना है, जिनोंने फर्स्ट राउंड में चॉइस्पिलिंग करना है, उनका किसी भी कॉलिज में नाम नहीं आया है, उन्हें चॉइस्पिलिंग करना है, और दोस्तों उन चात्रों को भी चॉइस्पिलिंग करना है जिनका नाप college में तो आ गया था लेकिन उन्होंने admission नहीं लिया क्योंकि उनकी मनपसंद का college नहीं है तो उनको भी यहाँ पर choice filling करना है यहाँ पर आपको click कर देना है इसके बाद में registration number डालना है आपको इसके बाद date of birth, password डालना है, capture code डालना है, view details पर आपको click कर देना है त कैसी दोस्तो view details पर click करेंगे आपके सामने आपकी जो detail है बो detail है यहाँ पर आपको दिकाई देने वाली है और यह पूरा इस तरह का interface आजाएगा जैसा कि देख पा रहे हैं यह इस तरह का पूरा interface आपको दिकाई देने वाला है, यहाँ पर आप क्या कर पाएंगे, यहाँ तो इस college को first number पर select करिए, ठीक है first number पर डालिए, Zusरे number पर आपको आपको जान दा इंटरेस नहीं है उस college को डालना है यहाँ तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर हम click कर लेते हैं, तो जैसे हैं यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, आपकी सामनी नया बिंडो ओपन हो जाएगा, इसमें आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको जिस college में admission लीना है, वो college आपका किस जली के अंतगरत आता है, वो यहां पर आपको select करना होगा तो जिद जिले के अंतगरत आता है वो आपको select करना होगा ठीक है जो भी आपका चली हम यहां से इसके बाद में college का इस्टेटस select करना होगा कि आपका regular जो government college या private जो भी है college का level आपको select करना है post graduate लिए जिख सब्ते हैं यहां पर आपको कॉलिज का नाम ढलना है तो यहां पर हम government पीजी पर मराड सेच cabॉलन बाद में course को all course रहनी देना है यहाँ पर यहाँ पर बाइड़ पर course भी देख सकते हैं इसके बाद में capture code डालना है get details पर आप जैसे ही click करोगे आपके सामने पूरी की पूरी course की details आ जाएंगी कि इस college में कौन-कौन से course चलते हैं वह सभी course के नाम यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएंगे ठीक है यहाँ पर आपको किस course में इंड में लेना है जैसे कि आपको बी ए में लेना है यह बी कॉलिच का नाम 0302 है और course का code है तो 0302 और C082 यहां पर fill कर देना है ठीक है यहां पर हम कर देते हैं तो C जो भी 0 आपका code हो आपके course का code हो आपकी college का code हो यहां पर सर्च करके डालना है add preference पर आपको click कर देना है जैसी add preference पर आपके सामने पूरा course का detail आ जाएगा जैसा कि देख पार है college का नाम और course का नाम यहां पर आपको दिकाई दे जाएगा ठीक है यहां पर आपको अगर और भी college select करने तो इसी तरह से आप college की code और course को डाल करके आप add preference पर click करके यहां पर आप fill कर सकते होगे लेकिन दूसरों हमें fill नहीं करना है इसलिए हम सबसे नीचे आ जाएगे सबसे नीचे आने के ब जाएगा फॉर्म complete होने के बाद choice playing complete होने के बाद इस तरह का interface आजाएगा जैसा कि देख पा रहे हैं यहां पर आपका नाम बगर इस अभी चीज़ तो by default दिकाई देने वाले हैं लेकिन में बात है यहां पर choice locked आपको दिकाई देगा आपने किस college के लिए हैं आप चॉइस आप इस्टाग्राम पर follow कर लेजिए जो भी आपकी डाउट इस्टाग्राम पर message के द्वारा पूछ सकते हैं लिंक आपको description box मिल जाएगा मिलते आगवी वीडियो पर को जानकारे के साथ तब तक लिए बाए